हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome to Rapidcheck channel, जहां पे आपको मिलेंगे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और ऑटोमोबाइल अपडेट्स। तो आज मैं आपके लेके आया हूं ऑल न्यू Hyundai Venue का रिव्यू। तो चलिए इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं, जानते हैं कैसी है गाड़ी। सबसे पहले मैं आपको इसकी की दिखा देता हूँ। चार फंक्शन है, lock, unlock, hold to boot और engine स्टार्ट करने के लिए इसी बटन को प्रेस कीजिए और engine आपका स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, नई वाली venue में काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं। आगे से इसकी पूरा डिज़ाइन चेंज किया गया है। यहाँ पे आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं एलईडी डीआरएल के साथ, साथ में कॉर्नरिंग फॉग लैम्प्स का भी ऑप्शन दिया गया है। साथ में इंडिकेटर्स ऊपर की तरफ है, डार्क क्रोम फ्रंट ग्रिल दी गई है, Hyundai का लोगो जो है सेंटर में दिया गया है। तो सामने से देखने में नई वाली Hyundai Venue काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगती है। पुरानी आप राइट हैंड साइड में देख सकते हैं और ख़ुद समझ सकते हैं कितना ज़्यादा फ़र्क है। मुझे पर्सनली इस बार वाली Hyundai Venue काफ़ी ज़्यादा बोल्ड और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लग रही है। यहाँ पे आप स्किड प्लेट्स को देख सकते हैं, ये फ्रंट एंड रियर दोनों में दी गई है। बहुत ही बोल्ड लुक देने का ट्राई किया है Hyundai ने अपनी इस बार वाली venue को, और मेरे हिसाब से अभी तक Hyundai फेल नहीं हुई है। काफ़ी अच्छा लुक है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये लुक कैसा लगा। डायमेंशन आपको आपके स्क्रीन पे मेंशन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको R16 के diamond cut alloy wheels देखने को मिलेंगे। R15 के स्टील व्हील्स का भी ऑप्शन है लोअर मॉडल्स के अंदर। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। Electrically adjustable foldable ORVMs with turn indicators. नीचे की तरफ आपके पडल लैम्प्स दिए गए हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिलता है गाड़ी को लॉक या अनलॉक करने के लिए। बॉडी कलर के डोर हैंडल्स हैं। 195 mm आपका ग्राउंड क्लियरेंस है। दोस्तों अगर ऊपर की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आपको सिल्वर कलर की रूफ रेल्स देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आपकी सनरूफ दी गई है। दोस्तों मैं जो मॉडल रिव्यू कर रहा हूँ वो SX variant है। इसका प्राइस है eleven lakh forty three thousand rupees ex showroom. Exterior से SX और sxo में ज़्यादा कोई फ़र्क है नहीं, सिर्फ क्रोम डोर हैंडल का फ़र्क है। वीडियो में आगे चलने से पहले मैं आपको एक बहुत अच्छे ऑडियो बुक के बारे में बताना चाहता हूं। दोस्तों जैसे आपने Hyundai Venue की वीडियो देखी, अगर आप ऑडियो शोज़ में इंटरेस्ट रखते हैं तो मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑडियो शो लेके आया हूं, जो कि है होंडा वर्सेस Hyundai. ये आपको KUKU FM की तरफ से देखने को मिलता है। बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव शो है। अगर आप नहीं जानते KUKU FM है क्या चीज़, तो KUKU FM India की लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है। इसके अंदर आपको साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा ऑडियो शोज़ देखने को मिलते हैं, नॉन फिक्शन कंटेंट में, फाइनेंस में, एंटरटेनमेंट में, हर चीज़ में। सिर्फ मैं ही नहीं कहता कि ये एप्लीकेशन इतनी बढ़िया है, साढ़े चार से ऊपर इस एप्लीकेशन की रेटिंग है। और अगर आपको बुक्स पढ़ने का शौक है तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी अच्छी बुक्स जैसे कि psychology of money, rich versus poor dad, ऐसी बेस्ट सेलर बुक्स की ऑडियो फॉर्मेट KUKU FM पे आपको देखने को मिलती है। दोस्तों है ना कमाल। अगर आप इसकी मेंबरशिप को अवेल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को क्लिक कीजिए। यहाँ पे मैं आपके लिए कोड लेके आया हूँ सिर्फ Rapidcheck Family के लिए, RapID50 करके, इससे आपको फ्लैट 50% इसकी प्रीमियम मेंबरशिप पे डिस्काउंट मिलेगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। चार सौ रुपये की जो मेंबरशिप है सिर्फ दो सौ रुपये में और इतने सारे पेमेंट मोड्स। तो अगर आपसे अगली बार कोई कहता है कि एंटरटेनमेंट के साथ नॉलेज का मिलेगी तो उससे कहिएगा KUKU FM पे देखने को मिलेगी। तो बिना डाउनलोड करे कहीं मत जाइएगा KUKU FM ऐप को। दोस्तों अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और आई होप आप KUKU FM ऐप को डाउनलोड करेंगे। अब बात करते हैं गाड़ी की बैक प्रोफाइल की। तो यहाँ से आप इसकी बैक प्रोफाइल को देख सकते हैं, पूरी ही डिफरेंट बैक प्रोफाइल है। यहाँ पे आपको बहुत ही एक यूनिक चीज़ देखने को मिलेगी जो कि है कनेक्टिंग एलईडी टेल लैम्प्स, जो कि पर्सनली मुझे बहुत पसंद है। और यहाँ से आप इसकी टेल लाइट्स को देख सकते हैं। नीचे तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको बम्पर देखने को मिलेगा और साथ में स्किड प्लेट्स सिल्वर कलर की फ्रंट और रियर दोनों में दी गई हैं। यहाँ पे आपको hyundai की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी, venue की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और यहाँ पे एक ग्लॉस ब्लैक फिनिश दिया हुआ है इसकी टेल लाइट्स के ऊपर। SX मॉडल है तो SX की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलती है। Rear window wiper and washer, ऊपर की तरफ आपका शार्क फिन एंटीना दिया गया है दोस्तों। तो रियर से अगर आप गाड़ी को देखेंगे तो आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपकी लाइट्स और रियर कैमरा दिया गया है सेंसर्स के साथ। चलिए करते हैं बूट को ओपन। दोस्तों जैसे आप बूट ओपन करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा 60-40 स्प्लिट सीट्स, क्योंकि ये इसी मॉडल से आपको देखने को मिलती है, इसके नीचे वाले मॉडल्स में नहीं है। यहाँ पे आपको लाइट्स देखने को मिलेगी। 350 लीटर्स की बूट स्पेस कैपेसिटी है, दो सूटकेस और साथ में एक डफल बैग आप आराम से इसमें रख के ले जा सकते हैं। ये आपका स्पेयर टायर जो कि है one ninety five by sixty five R fifteen, मतलब एक साइज़ छोटा है। दोस्तों गाड़ी के वेरिएंट्स के बारे में बात करें तो गाड़ी के अंदर ई एस एस प्लस या इसको एस ओ भी बोलते हैं, एस एक्स और एस एक्स ऑप्शनल, ये सारे वेरिएंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ये है आपका एस एक्स वेरिएंट जो कि आप यहाँ से इसकी साइड प्रोफाइल को अच्छे से देख रहे हैं। बात करें गाड़ी के फ्यूल टैंक के बारे में तो 45 लीटर्स इस गाड़ी का फ्यूल टैंक दिया गया है। दोस्तों ये एक सब 4 मीटर की कॉम्पैक्ट एसयूवी है और इसके मेजर कंपेटिटर्स हैं किया सोनेट, मारुति सुजुकी ब्रेजा और टाटा नेक्सॉन। अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी का जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ इसका इंजन है U two one point five litre C R D I diesel engine, जो कि 6 speed manual transmission gearbox में आता है। 98 बी एच पी इसकी पावर है, 240 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क है और सबसे अच्छा एवरेज आपको इसी में देखने को मिलेगा। दोस्तों अब इसमें दो पेट्रोल इंजन आते हैं, एक डीजल की बात हमने कर ली है। पहला जो पेट्रोल इंजन है वो है non turbo 1.2 litre Kappa petrol engine, 5 speed manual transmission gearbox के साथ आता है, 81 B H P and 140 newton metres of torque, 4 cylinder engine है। और जो उसका तीसरा इंजन है वो सबसे पावरफुल इंजन है, वो है आपका 1 लीटर का turbo G D I petrol engine, 118 B H P and 172 newton metres of torque, 3 cylinder engine है। साथ में वो आता है आपका I am T gearbox के साथ और 7 स्पीड DCT gearbox के साथ। DCT का मतलब होता है ड्यूअल क्लच ट्रांसमिशन। और अगर आप दोस्तों पावरफुल इंजन लेना चाहते हैं तो आप टर्बो इंजन लीजिए। अगर आप सबसे ज़्यादा माइलेज वाला इंजन लेना चाहते हैं, इसकी फ्यूल एफिशिएंसी सबसे अच्छी हो, तो आप डीजल इंजन को प्रेफर करिए। तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और रियर सीट्स में बैठ के देखते हैं कि कितनी कंफर्टेबल इसकी सीट्स हैं। सबसे पहले हम डोर को अनलॉक करते हैं।
और बात करते हैं इसकी interior स्कीम के बारे में, तो आपको टू टोन का ब्लैक एंड बेज इंटीरियर्स देखने को मिलते हैं, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। सिल्वर कलर के डोर हैंडल्स हैं, साथ में ब्लैक एंड बेज इंटीरियर्स हैं। और यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच मटेरियल्स का यूज़ देखने को मिलेगा। बॉटल होल्डर का स्पेस है, यहाँ पे आपके स्पीकर्स दिए गए हैं। और ये हैं आपकी रियर सीट्स, जो कि आप इस तरफ से अच्छे से देख सकते हैं। डुअल टोन में आपकी सीट्स हैं। रियर में आपके हेडरेस्ट दिए गए हैं, वो भी दो। ये है आपका रियर आर्मरेस्ट। तो चलिए दोस्तों, अब बैठ के देखते हैं सीट्स के ऊपर और देखते हैं कितना स्पेस हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो जो सीट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, लेग रूम भी डिसेंट है, फ्लैट सीट्स हैं, हम्प नहीं है तो तीन लोग बैठ जाएंगे। अंडर थाई सपोर्ट भी डिसेंट है। और यहाँ पे आप सीट्स के डिज़ाइन को अच्छे से देख सकते हैं। रूफ पे आपकी लाइट्स दी गई हैं और साथ में यहाँ पे सनरूफ की तरफ देख सकते हैं आप। कोट हैंगर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और साथ में इस तरफ आपको एसी वेंट्स भी देखने को मिलेंगे दोस्तों, जो कि अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात इस गाड़ी में लगती है कि आपको टाइप सी के चार्जिंग पोर्ट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी हाईटेक कर दी है अब गाड़ी और फीचर्स सारे हैं इसकी रियर सीट्स में। आप बीच में भी बैठेंगे तो आपको आराम से बैठ सकते हैं, तीन लोग आपके बैठ जाएंगे। दोस्तों कभी भी किसी गाड़ी में अगर आपको बैठना हो तो बीच में अगर हम्प होगा ना तो आप तीन लोग आराम से नहीं बैठ पाएंगे। अब बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट डैशबोर्ड के बारे में। चलते हैं आगे और देखते हैं क्या-क्या फीचर्स हमको इसके infotainment system में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से आप लॉक या अनलॉक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से हम करते हैं ड्राइवर साइड डोर को अनलॉक। तो यहाँ से आपको सारे के सारे फीचर्स इसके डोर पे देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि exterior मिरर के फोल्डिंग के कंट्रोल, साथ में एडजस्ट के कंट्रोल्स भी यहीं पे दिए गए हैं। लॉक एंड अनलॉक का बटन भी ये आपको देखने को मिलता है, चार पावर विंडो कंट्रोल्स और चाइल्ड लॉक। इस तरफ आप स्पीकर्स को देख सकते हैं और यहाँ पे आपका बॉटल होल्डर का स्पेस दिया गया है। ये है आपके ट्विटर्स। दोस्तों बात करते हैं गाड़ी की सीट के बारे में, तो हाइट एडजस्ट ड्राइवर सीट है और सबसे अच्छी बात इसके टॉप वेरिएंट में आपको four way power adjust seat देखने को मिलती है, जो कि इस सेगमेंट में कभी नहीं आई है। Traction control, headlight height adjust, start and stop button, bonnet opener और साथ में पेडल्स। तो ये सारी चीज़ें आपको इस साइड देखने को मिलती हैं। साथ में फ्यूल लिड ओपनर भी दिया गया है दोस्तों यहाँ पे। चलिए बैठते हैं ड्राइवर साइड सीट पे। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं ड्राइवर सीट पे और अब मैं आपको इसके सबसे अच्छा जो यूनिक फीचर है interior में दिया गया है वो मैं आपको अब दिखाता हूँ। दोस्तों अब आपको Hyundai Venue का instrument cluster पूरा ही चेंज कर दिया है और यहाँ से आप इसके instrument cluster को देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सेंटर में एक बहुत ही यूजफुल MID स्क्रीन देखने को मिलेगी, जिसके अंदर आप सारे के सारे फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं। वो मैं सब आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रहिएगा। जैसे यहाँ पे ड्राइव इन्फो है, ड्राइवर असिस्ट है, cluster, tyre pressure monitoring system और इसकी सबसे अच्छी बात यह है इसकी आप क्लस्टर लाइट्स को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जो आप सारी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं वो यहाँ पे आप आराम से ले सकते हैं।
साथ में आपको डिजिटल स्पीड डिस्प्ले भी होती है और जितनी भी सेटिंग्स हैं लाइट्स और डोर की आप यहीं से कर सकते हैं। आपको infotainment system में जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आपको इल्यूमिनेशन सेट करना है तो यहीं से आप कर सकते हैं। आरपीएम आपका राइट हैंड साइड पे आता है। ये मैं आपको सारी सेटिंग्स दिखा देता हूँ दोस्तों। और ये है आपकी क्लस्टर थीम्स। अभी ये नॉर्मल थीम में है इसका क्लस्टर। अब मैं आपको स्पोर्ट मोड में करके दिखाता हूँ। और ये है आपका इको मोड। तो आपको यहाँ पे तीन थीम देखने को मिलती हैं। मुझे पर्सनली रेड वाली थीम काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि बहुत ही स्पोर्टी instrument cluster यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है अगर आप इसकी रेड थीम को लगा के रखते हैं तो। तो ये आपने देखा कितनी सारी चीज़ें अब इसकी एम I D display में आ गई हैं। साथ में आप वायरलेस चार्जिंग को ऑन या ऑफ भी यहाँ से कर सकते हैं। वेलकम जो मिरर है इसके पडल लैम्प्स को भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और जितनी की सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ से करना चाहते हैं वो आराम से हो जाएंगी। यहाँ पे आपको टेम्परेचर डिस्प्ले भी आएगा। बात करें स्टीयरिंग व्हील के बारे में तो यहाँ पे आपको डी कट स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है और स्टिचिंग आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं इसकी। फुल लेदर आप स्टीयरिंग व्हील है। यहाँ पे आपके वॉइस कंट्रोल है, ये आपके डिफरेंट मोड्स हैं, volume up and down, track change, call का बटन और ये फेवरेट का बटन। इस तरफ से आप इसके instrument cluster को कंट्रोल कर सकते हैं जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे आपके cruise control भी दिए गए हैं। दोस्तों इसका जो डी कट स्टीयरिंग व्हील है वो इसी मॉडल से आता है। अगर आप एस ऑप्शन में लेना चाहते हैं तो आपको डीसीटी लेना पड़ेगा, तो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपके लाइट के कंट्रोल्स हैं और इस तरफ आपके वाईफाई कंट्रोल्स हैं और साथ में ये टिल्ट स्टीयरिंग व्हील है, तो आपको एक एडजस्ट सेटिंग देखने को मिलती है यहाँ पे। और यहाँ से आप इसके interior को देख सकते हैं। इसके interior में भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं। अब बात करते हैं इसके infotainment system की। तो यहाँ पे आपको 8 इंच का टच स्क्रीन infotainment system देखने को मिलता है। इससे टॉप मॉडल में आपको एच डी infotainment system देखने को मिलता है ब्लू लिंक के साथ। उसके अंदर आपको मल्टीपल रीजनल लैंग्वेज देखने को मिलेगी। इस वाले infotainment system में आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि वॉइस मेमो, यहाँ पे वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्वाइट मोड जो कि hyundai ने नया चीज़ डाली है, और साथ में आपके मीडिया के सारे कंट्रोल्स हैं, यूएसबी का ऑप्शन है, साथ में ऑक्स का ऑप्शन है, Android Auto, Apple CarPlay, FM, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। सेटिंग्स में जाते हैं तो साउंड को आप एडजस्ट कर सकते हैं, क्लाइमेट को यहाँ से एडजस्ट भी कर पाएंगे, जो कि आप यहाँ पे दो सेटिंग्स देख सकते हैं। ऑटो डीह्यूमिडिफाई की ऑप्शन भी अब आपको Hyundai Venue में देखने को मिल जाता है। वाईफाई भी यहाँ से आप क्रिएट कर सकते हैं। जनरल में जाके आपके जो नॉर्मल मॉडल के इंफॉर्मेशन है वो सब आप ले सकते हैं, नॉर्मल सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं। आप जो कस्टम बटन है इसको किस चीज़ पे सेट करना है वो यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ से आपकी डिस्प्ले की सारी सेटिंग्स आ जाएंगी। ब्लू लाइट फिल्टर भी दिया है जिससे आपकी आइज़ को प्रॉब्लम नहीं आएगी। साथ में आपको screen saver, keep rear camera on और इंफोटेनमेंट ऑन ऑफ का भी ऑप्शन यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो आप जानते हैं Hyundai के infotainment system तो हमेशा से ही अच्छे रहे हैं। तो आप चाहे तो स्क्रीन को टच से कंट्रोल कर सकते हैं, ये यहाँ पे आपके सारे बटन्स हैं उससे आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये आपका हजार्ड लाइट्स हैं। यहाँ पे आप दोस्तों एसी वेंट्स को देख सकते हैं, सिल्वर फिनिश है एसी वेंट्स पे, और इस तरफ से आप चेंज कर सकते हैं ट्रैक को, और इस तरह से आप इसके infotainment system को ऑन या ऑफ कर सकते हैं या फिर वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके एसी की, तो आपको fully digital automatic temperature control AC देखने को मिलता है। यहाँ से आप फ़ैन स्पीड और इस तरफ से आप एसी के टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं, ऑन एंड ऑफ आप यहाँ पे कर सकते हैं। फ्रंट एंड रियर डिफॉगर दिया हुआ है और साथ में ये आपका प्रॉपर एक डिस्प्ले है। यहाँ से आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा, 120 वाट का 12 वोल्ट का सॉकेट देखने को मिलता है, यूएसबी Type C पोर्ट और ची वायरलेस चार्जिंग, जो कि आपके फ़ोन को आराम से चार्ज कर देगा। साथ में काफ़ी बड़ा भी है तो आपको जो आपके प्रो मैक्स वाले फ़ोन हैं वो भी आराम से चार्ज हो जाएंगे। दोस्तों अब बात करते हैं इसके ट्रांसमिशन की। तो मैं आपको बताया था डीजल के अंदर सिर्फ मैनुअल में आता है, तो यहाँ पे आपका six speed manual transmission gear box. अगर आप ऑटोमेटिक लेना चाहते हैं तो आपको टर्बो ही लेना पड़ेगा। यह है आपका रियर कैमरा का डिस्प्ले और instrument cluster पे आपका सेंसर्स का डिस्प्ले आएगा। तो यहाँ से आप इसके infotainment system को देख सकते हैं, जिससे आप आराम से अपनी गाड़ी को पार्क कर पाएंगे। गियर बॉक्स के चारों तरफ आपको एक लेदर की अच्छी सी फिनिश देखने को मिलती है और यहाँ पे आप दो कप होल्डर का स्पेस देख सकते हैं। यहाँ पे आपका फ्रंट आर्मरेस्ट दिया गया है और हैंड ब्रेक। यहाँ भी आप थोड़ा स्टोरेज स्पेस को देख सकते हैं। इस तरफ आपको कूल्ड ग्लोव बॉक्स देखने को मिलेगा। दोस्तों सीट्स के बारे में बात करें तो सीट्स की कुशनिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, साथ में एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी दिए गए हैं, अंडर साइड सपोर्ट भी अच्छा है और लंबा सपोर्ट भी डिसेंट है इसकी सीट्स में। यहाँ पे आपको day and night I R V M देखने को मिलेगा जो कि मैनुअल है। यहाँ से आप लाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। अंदर की जो लाइट्स हैं वो सारी नॉर्मल हैं। यहाँ से आप इसकी इलेक्ट्रिक सनरूफ को देख सकते हैं और ये मैंने आपकी सनरूफ पूरी ओपन कर दी, डिसेंट स्पेस है। और यहाँ से आप वन टच से इसकी सनरूफ को बंद भी कर सकते हैं और साथ में टिल्ट फंक्शन भी इसकी सनरूफ में दिया गया है। दोस्तों अगर आप इसके टॉप मॉडल को लेंगे तो कुछ चीज़ें आपको डिफरेंट देखने को मिलेंगी, जैसे कि blue link connectivity, O T A updates, Alexa and Google assistant for home to car, साथ में पावर ड्राइवर सीट जो कि आपकी फोर वे दी गई है और आपको एयर प्यूरीफायर भी टॉप मॉडल में देखने को मिलता है। साथ में दोस्तों अगर आप डीसीटी मॉडल को परचेस करते हैं तो वहाँ पे आपको नॉर्मल, इको और स्पोर्ट मोड भी देखने को मिलता है। अब बात करते हैं गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स के बारे में, तो डुअल एयरबैग्स आपको देखने को मिलते हैं एस एक्स मॉडल में। एस एक्स ऑप्शन में सिक्स एयरबैग्स दिए गए हैं। A B S, E B D, electronic stability control, brake assist, stability management system, hill hold, immobiliser, impact sensing door unlock, speed sensing door lock और आइसोफिक्स, ये सारे सेफ्टी फीचर्स आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। दोस्तों आप ये वाइट कलर देख रहे हैं, सात कलर में Hyundai Venue आती है जो आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाएंगे।
गाड़ी का Ex-Showroom प्राइस स्टार्ट होता है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड से और जाता है ट्वेल्व लाख सेवेंटी टू थाउजेंड तक। मैं जो मॉडल रिव्यू कर रहा हूँ वो Hyundai Venue SX model है डीजल के अंदर। इसका Ex-Showroom प्राइस है eleven lakh forty three thousand rupees. तो दोस्तों कैसे लोग को वीडियो कमेंट सेक्शन में बताइए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाए बिना कहीं मत जाइएगा ऐसे ही अमेजिंग अपडेट्स देखने के लिए।